Hello everyone, welcome to wifistudy, changing the way of learning. स्वागत है आप सभी का इंडिया के number one study channel wifistudy पे। सो गाइज, जैसा कि आप सभी को मालूम है, डेली सुबह पाँच बजे मंडे टू सैटरडे अपना एक इंपॉर्टेंट सेशन होता है जहां पे हम लोग कई सारे क्वेश्चन हैं जो कि कवर करते हैं हमारे आने वाले दोस्तों एग्जाम के लिए। और सुबह के पाँच बज के पाँच मिनट है जो कि आज भी हो चुके हैं और हमेशा की तरह दोस्तों हम लोग आज भी जो है हमारे सेशन है जो कि कंटिन्यू करेंगे। ठीक है, तो उम्मीद करता हूँ कि आवाज़ आप सभी को आ रही होगी। और चलिए शुरुआत करते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं, दो दिन का सत्ताईस और अट्ठाईस यानी कि संडे और मंडे के जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है वो हम लोग कवर करेंगे। ठीक है, चलिए good morning everyone, good morning. काफ़ी सारे बच्चे हैं जो कि यहाँ पे जाग चुके हैं गाइज। सबसे पहले बात करते हैं Unacademy प्लस के बारे में। Unacademy पे आपको किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन करनी है तो आप B H U ten referral code है जो कि लगा सकते हैं। ओके गाइज, आपको टेन परसेंट ऑफ और जो भी लेटेस्ट ऑफर है वो सब आपको यहाँ पे मिल जाएगा। ठीक है, आप एक बच्चे की education smile for all society dot O R G की वेबसाइट पे जाके सब्सक्रिप्शन पे जाके भी कर सकते हैं। स्पॉन्सर है चाइल्ड एजुकेशन पे जाके। ठीक है, आ, कल का क्वेश्चन जो मैंने आपको दिया था क्वेश्चन ऑफ द डे, उसके बारे में देख लेते हैं। क्वेश्चन ऑफ द डे मैंने आपको दिया था दोस्तों, यहाँ पे रोहित शर्मा की आज पहली लाइव क्लास है, है ना। हाँ मोहित, अपन लाइव है जो कि ये सेशन कर रहे हैं। तो मैंने आपसे पूछा था कि डिफेंस अकाउंट डिपार्टमेंट जो है उसने कौन से BANK के साथ में एमओयू किया है सर्विस सेंटर सेटअप करने को लेकर। तो कोटक महिंद्रा BANK है जिसके साथ में ये सेटअप है जो कि किया गया है। आज का पहला सवाल है, कौन सी आईआईटी के साइंटिस्ट ने डेवलप किया है एक novel nano particle based biodegradable metabolite. Biodegradable metabolite दोस्तों जो आ, कौन से आईआईटी के द्वारा, ये हमारे आईआईटी कानपुर है जिसके द्वारा डेवलप किया गया है। Okay, novel nano particle based biodegradable carbenoid metabolite. Okay, चलिए, तो आप देख सकते हैं आईआईटी कानपुर की वेबसाइट के ऊपर है, टीम ऑफ रिसर्चर ने जो है यहाँ पे कोलैबोरेशन किया आईसीएआर के साथ में और एक nano particle based biodegradable carbonate metabolite बनाया जो कि मदद करेगा बैक्टीरिया और फंगल इन्फेक्शन से। किसको? हमारे जो क्रॉप होते हैं उसको बचाने में मदद करेगा। ठीक है, चलिए इसके अलावा अगर मैं इससे संबंधित बात करूं तो जैसे कि जिंदल ने आईआईटी धनबाद के साथ में एमओयू साइन किया है रिसर्च करने को लेकर, है ना।
बनाया जो कि मदद करेगा
चलिए, चैंपियंस लीग 2022 के लिए सेंट पीटर्सबर्ग के प्रतिस्थान के रूप में union of European football association द्वारा किस शहर को चुना गया है?
इसके अलावा अगर मैं इससे
चलिए, तो रिसेंटली दोस्तों जो union of football, European football association है, उन्होंने रिप्लेस कर दिया दोस्तों, पीटर्सबर्ग में मैच होने वाला था चैंपियंस लीग का, ठीक है।
भारत के साथ
पीटर्सबर्ग कहाँ पर है? रशिया में है, लेकिन रशिया के यूक्रेन पे अटैक करने की वजह से इसको शिफ्ट कर दिया गया है,
यूरोपियन फुटबॉल एसोसिएशन द्वारा किस शहर को चुना गया है?
ठीक है। तो आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? आंसर यहाँ पे पेरिस हो जाएगा। तो इस टूर्नामेंट, इस मैच को जो है ना चैंपियंस लीग का फुटबॉल का, इसको पेरिस में शिफ्ट कर दिया गया है। कबीर का आज बर्थडे है, happy birthday Kabir,
ठीक है, Petersburg
God bless you. उम्मीद करते हैं कि आपका बर्थडे और आने वाला टाइम दोनों जो है वो बहुत ही अच्छा जाए। चलिए ठीक है, तो यूएफ यूएफा बहुत ही फेमस दोस्तों फुटबॉल की चैंपियंस लीग है, तो उसका मैच पीटरबर्ग से हटा के जो है वो पेरिस में कर दिया गया,
शिफ्ट कर दिया गया।
ठीक है।
बर्थडे है
ऑल राइट, तो आप देख सकते हैं रशिया जो है वो पहले होस्ट करने वाला था, है ना।
बर्थडे और आने वाला टाइम,
ठीक है, अगर यूएफा चैंपियंस लीग के बारे में बात करें तो ये एनुअल क्लब फुटबॉल कंपटीशन है जो कि यूरोपियन फुटबॉल एसोसिएशन करवाता है। हेडक्वार्टर इसका न्योन में है, अलेक्जेंडर इसके प्रेसिडेंट है, बेसल में इसकी शुरुआत है जो कि हुई थी,
ठीक है। ऑल राइट, तो आप देख सकते हैं
है ना। चलिए, भारत की किस आईटी सेवा कंपनी ने उभरते बाजार में ग्राहकों की मदद करने के लिए एक मेटावर्स जो है यहाँ पे लॉन्च किया है? Metaverse foundry to help client with the emerging market. Answer क्या हो जाएगा? आंसर फोर इन्फोसिस आपका यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है।
भारत
Okay, metaverse foundry to help clients क्या हो जाएगा? इन्फोसिस ने दोस्तों इसको लॉन्च है जो कि किया गया है, है ना। इंडिया की सेकंड लार्जेस्ट आईटी कंपनी है टी, टीसीएस के बाद में इन्फोसिस, उसने एक मेटावर्स फाउंड्री जो है वो लॉन्च किया है ताकि पता कर सके, मेटावर्स के बारे में जान सके कैसी डिजिटल रियलिटी है, फिजिकल रियलिटी, एक्सपीरियंस सेंटर है जो कि एक तरीके से बनाया है। ओके, ठीक है, 1981 के अंदर इसकी शुरुआत हुई। सलील पारेख सीईओ हैं, बेंगलुरु के अंदर इसका हेडक्वार्टर है। पूर्व मुख्यमंत्री हेमानंद बिस्वास का फरवरी में निधन हो गया। वह किस राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री थे? तो हेमंता बिस्वाल जी दोस्तों जो चीफ मिनिस्टर हुआ करते थे ये उड़ीसा के हुआ करते थे। ये आपका बिल्कुल सही जवाब है, ठीक है गाइस। तो फॉर्मर चीफ मिनिस्टर उड़ीसा के और prominent tribal Congress leader Himanta Biswas ji की अभी रिसेंटली मृत्यु हो गई। काफ़ी ज़्यादा एज है जो कि हो गई थी, 82 साल के थे, है ना। और 1990 एक साल, ये देखिए 90, 89 से लेकर 90, 99 से लेकर 2000, इस तरीके से दो बार जो है सीएम बने। फर्स्ट ट्राइबल सीएम है जो कि उड़ीसा के हुआ करते थे।
चलिए, और भी कई लोगों की रिसेंटली जो है वो मृत्यु हो गई है, आप सभी को मालूम है, जैसे कि राहुल बजाज है, है ना, राहुल बजाज है, संध्या मुखर्जी है, मिलेना सेल्वी है, नागेश स्वामी है, इन सब के भी रिसेंटली मृत्यु हो गई थी। कौन से बैंक ने दोस्तों रिसेंटली क्रेडिट कार्ड लॉन्च किया है? एमएसएमई मंत्री जो है उनके द्वारा लॉन्च किया है, बताइए। मिनिस्ट्री क्रेडिट कार्ड है ना, नारायण राणे जो है एमएसएमई मंत्री, उनके द्वारा लॉन्च किया गया है। आंसर क्या हो जाएगा? यूनियन बैंक ऑफ इंडिया। ठीक है, तो यूनियन बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा दोस्तों किया गया है। आज 28 फरवरी को आप सभी को मालूम है ना, नेशनल साइंस डे भी है वैसे, ठीक है, नेशनल साइंस डे भी है आज के दिन। ओके, चलिए, बाकी फिनटेक कंपनी लैंडिंग कार्ट है, उसने भी पार्टनरशिप करी केनरा बैंक के साथ में। और यूनियन बैंक ऑफ इंडिया की बात करें, मुंबई में हेडक्वार्टर है, राज किरण जी सीईओ हैं। वेदांता ग्रुप ने भी जो है यूनियन बैंक ऑफ इंडिया के साथ में रिप्लेसमेंट फैसिलिटी लॉन्च करी है, है ना। चलिए, कौन से मंत्रालय ने भाषा सर्टिफिकेट सेल्फी कैंपेन है जो कि लॉन्च किया है ताकि कल्चर डाइवर्सिटी को प्रमोट किया जा सके? भाषा सर्टिफिकेट सेल्फी ये लॉन्च किया गया है मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के द्वारा। ठीक है, तो मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन ने दोस्तों इस कैंपेन को लॉन्च किया है ताकि लोग अपनी कल्चर डाइवर्सिटी और अलग-अलग लैंग्वेज जो उनको आती है उसको प्रम-, बोल सके, प्रमोट कर सके। भाषा संगम मोबाइल ऐप भी लॉन्च करी है, है ना, ministry of education and skill development के द्वारा। और इसके अलावा अगर मैं बात करूँ, 40 स्कूल जो है वो सेलेक्ट करे गए हैं इस अवार्ड को लेकर, है ना। 100 दिन का कैंपेन लॉन्च किया गया है पढ़े भारत नाम से। ओके, नेशनल एजुकेशन डे 11 नवंबर को मनाया जाता है मौलाना अबुल कलाम आज़ाद जी के बर्थडे के ऊपर। ठीक है, चलिए,
भाषा संगम
12वें वार्षिक आप यहाँ पे देख सकते हैं एजिस ग्राहम बेल अवार्ड के अंदर centre for development of telematics का अवार्ड किसको मिला है? मतलब कितने अवार्ड है जो कि यहाँ पे centre for development of telematics ने जीते हैं ग्राहम बेल अवार्ड के अंदर। तो इनको जो अवार्ड मिले हैं वो 3 अवार्ड है जो कि मिले हैं सी डॉट को। सी डॉट जो ऑर्गेनाइजेशन है इसको 3 अवार्ड है जो कि यहाँ पे मिले हैं दोस्तों Graham Bell award indigenous Graham Bell awards के अंदर, ताकि इंडिजीनियस और जो इन्होंने सोल्यूशन बनाए ना उसको लेकर दोस्तों। ठीक है, ग्राहम बेल फादर थे दोस्तों टेलीफोनी के, ग्रेट इन्वेंटर थे, तो उनके ऊपर दोस्तों टेलीकम्युनिकेशन में जो काम करते हैं उनको अवार्ड है जो कि मिलता है। ओके गाइज, चलिए, है ना, ठीक है। और निरामाई करके एक software based small medical device है, उसको भी अर्ली स्टेज ब्रेस्ट कैंसर पता लगाने के लिए दोस्तों अप्रिशिएट किया गया है, है ना। इंडिया एक्सीलरेटर को best accelerator of the country का अवार्ड मिला है। Dada Saheb Phalke international film award Mumbai में करवाए गए, बेस्ट फिल्म थी यहाँ पे पुष्पा। शेरशाह को बेस्ट फिल्म का अवार्ड है, film of the year Pushpa थी। Ranbir Kapoor best actor, Kriti Sanon best actress, Manoj Bajpayee best actor in web series, Raveena Tandon best actress in web series, Anupama को television series of the year का अवार्ड है जो कि मिला है। ठीक है, चलिए, निम्नलिखित में से किसे फरवरी 2022 में डिश टीवी इंडिया लिमिटेड के डीटीएच ब्रांड का एम्बेसडर नियुक्त किया गया है? तो ब्रांड एम्बेसडर जो बनाए गए हैं वो किसको? ऋषभ पंत को दोस्तों रिसेंटली जो है वो बनाया है। ठीक है गाइस, ऋषभ पंत को, है ना, डिश टीवी का ध्यान रखिएगा। उत्तराखंड का भी अपॉइंट किया गया था इनको कुछ टाइम पहले, है ना, वो भी ध्यान रखिएगा। इसके अलावा तो कुछ खास नहीं है। निम्नलिखित में से कौन फरवरी 2022 में प्रतिष्ठित बोल्ट्जमैन पदक से सम्मानित होने वाले पहले भारतीय बन गए हैं? पहले भारतीय, फर्स्ट इंडियन जिनको बोल्ट्जमैन मेडल है जो कि मिला है। आंसर क्या होगा? दीपक धार आपका यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर होगा, जिनको, ठीक है, फेमस अवार्ड है जो कि Indian Institute of Science Education and Research Pune के द्वारा, ये प्रोफेसर है मतलब पुणे के अंदर इस यूनिवर्सिटी में, तो उनको ये बोल्ट्जमैन मेडल है जो कि 2022 के लिए मिला है, है ना, for contribution of the statistical physics. तो साइंस के अंदर कंट्रीब्यूशन करने पे इस अवार्ड को दिया जाता है प्रिंसटन यूनिवर्सिटी के द्वारा। चलिए ठीक है, है ना, और ये किसके साथ में शेयर करेंगे? जॉन के साथ में शेयर करेंगे, है ना, दीपक जो कि प्रिंसटन यूनिवर्सिटी के अंदर साथ, वहाँ पर ये भी एक प्रोफेसर है। ओके, सी थ्री कमीशन है एक स्टैटिकल फिजिक्स, उसके द्वारा इस अवार्ड को दिया जाता है। चलिए, और इसके अलावा अनिल प्रकाश को मदर टेरेसा मेमोरियल अवार्ड, विद्युत मोहन, है ना, इनको अर्थ शॉर्ट प्राइज, ये ध्यान रखिए। इसके अलावा अम, अमृता को ग्रेविटस फाउंडेशन ऊर्जा अवार्ड 2022, ओके, तो ये सब भी ध्यान रखिए। चलिए, आईआईटी के स्टार्टअप ने फरवरी 2022 में दुनिया का सबसे छोटा पहनने योग्य वायु शोधक लॉन्च किया है। आईआईटी स्टार्टअप वर्ल्ड का स्मॉलेस्ट वेरिएबल एयर प्यूरीफायर के बारे में अगर हम बात करें तो आंसर हो जाएगा आपका आईआईटी दिल्ली। ठीक है, थर्ड आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। तो IIT Delhi startup Nano Clean Global has launch the world smallest wearable air purifier which is effective for nine N nine five grade face mask. तो एयर प्यूरीफायर है जो कि कोई भी यूज़ कर सकता है इसको, और बहुत ही स्मॉल है, मतलब बहुत ही छोटा है। तो आईआईटी दिल्ली के द्वारा इसको बनाया गया है। ओके,
IT startup
ठीक है, आगे देखते हैं। एन ई जी डी के नए सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? नेशनल ई गवर्नेंस डिवीजन के बारे में बात करें तो इसके जो नए सीईओ बनाए गए हैं वो अभिषेक सिंह को बनाया गया है। तो ये आपका यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर है। ठीक है, अभिषेक सिंह को नेशनल ई गवर्नेंस डिवीजन के चीफ है जो कि बनाया गया है। 1995 के आईएएस ऑफिसर हैं। ओके, चलिए, और मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन अपॉइंट किया है प्रोफेसर शांतिश्री को as a first women vice chancellor of JNU Delhi, ये भी ध्यान रखिएगा। जगदीश कुमार जी को चेयरपर्सन ऑफ यूजीसी, दोनों बातें इंपॉर्टेंट है। चलिए, एक large area soft x-ray spectrometer ये कौन से ऑर्बिटर के ऊपर है जो कि लगाया गया है? इसने डिटेक्ट किया सोलर प्रोटॉन, जिससे हमें पता लगेगा कि कितना रेडिएशन का एक्सपोजर है जो कि ह्यूमन को स्पेस में हो रहा है। तो ये दोस्तों जो किया गया है वो किसके ऊपर? चंद्रयान 2 के ऊपर है जो कि इसको लगाया गया है। ठीक है, एक लार्ज एक्सरे स्पेक्ट्रोमीटर लगाया गया है ऑर्बिटर के ऊपर ताकि हम लोग सोलर रेडिएशंस के बारे में भी पता कर सके। ओके, ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, इंडियन एयरफोर्स अपने कॉम्बैट जेट को डिप्लॉय नहीं करेगी कोबरा वॉरियर के अंदर। कोबरा वॉरियर दोस्तों कौन से कंट्री में करवाया जाना था? ये जो एक्सरसाइज थी ये कैंसिल हो गई है बेसिकली, ये यूके में होने वाली थी, कई सारे देश यहाँ पे आने वाले थे कोबरा वॉरियर में, लेकिन अभी यूक्रेन की स्थिति देखते हुए इसको कैंसिल कर दिया गया है। ओके, चलिए, कौन से स्टेट ने स्टेट एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट पॉलिसी जो है वो रिसेंटली लॉन्च करी है? तो ये किसके द्वारा लॉन्च करी गई है? ये लॉन्च करी गई है आपके महाराष्ट्र के द्वारा। ठीक है, तो महाराष्ट्र ने दोस्तों recently state agriculture export policy है जो कि लॉन्च करी है, ध्यान रखिएगा, है ना। चलिए, और महाराष्ट्र की बात करें, 36 डिस्ट्रिक्ट है, 48 लोकसभा, 19 Rajya Sabha, state animal giant squirrel, green pigeon यहाँ पे स्टेट का बर्ड है। ये सारे इंपॉर्टेंट दोस्तों नेशनल पार्क है यहाँ पे, है ना। कोयना डैम इंपॉर्टेंट है, जायकवाड़ी इंपॉर्टेंट है, है ना, ये सारे डैम भी इंपॉर्टेंट है। पोलियो नेशनल इम्यूनाइजेशन डे किस तारीख को मनाया जाता है? तो नेशनल वैक्सीनेशन डे दोस्तों जो मनाया जाता है वो 26 फरवरी को मनाया जाता है। तो ये आपका सही आंसर होगा। ठीक है गाइज, तो मनसुख मंडाविया जी के द्वारा नेशनल पोलियो इम्यूनाइजेशन ड्राइव है जो कि अभी रिसेंटली लॉन्च करी गई है। ओके, चलिए, ये था आज का आपका इंपॉर्टेंट सेशन। अगर आपको Unacademy पे किसी भी एग्जाम की तैयारी करनी है तो आप मोबाइल ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। Unacademy ऐप डाउनलोड करके मोबाइल नंबर डालें, उसके बाद में गोल सेलेक्ट करें अपना, ठीक है, गोल सेलेक्ट करने के बाद में यहाँ पे 40 प्लस एग्जाम में से जो भी गोल सेलेक्ट करें वो कर सकते हैं। प्लस में जाइए, गेट सब्सक्रिप्शन में 12 या 24 मंथ और बी एच यू 10 आप यहाँ पे लगा सकते हैं। ठीक है, जी एस का फाउंडेशन बैच चल रहा है जहाँ पे मैं बायोलॉजी पढ़ा रहा हूँ आपको, और आप एक सब्सक्रिप्शन है जो कि ले सकते हैं Unacademy subscription smile for all पे जाके, ताकि आप एक बच्चे की एजुकेशन स्पॉन्सर कर सकें। आज का क्वेश्चन ऑफ द डे है, किसने गोल्ड मेडल है जो कि वेट लिफ्टिंग में जीता सिंगापुर इंटरनेशनल टूर्नामेंट के अंदर। ठीक है, ये आपको यहाँ पे बताना है। ठीक है, इस तो ये था आज का आपका सेशन। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं वापस से 8 बजे वाले सेशन में। Thank you.
तो पंजाब।